है गाई से वेलकम वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आरही थी कि मैं कुछ ग्रीनी आई लुक तिखाऊंग तो हेर आइम विथ यूव बहुत सारे कमेंट आरहे थे कि हमारा लहेंगा ग्रीन है माई ड्रेस ग्रीन है तो यह वाला मेकप आ या डाक ग्रीन है तो थोड़ा बहुत चेंज कर लेना आइशाइडव में अधर्वाइस यह लोग आपके ग्रीन ड्रेस पे एक तम पॉफेकली जाएगा सो काई स्टार्ट करते हैं मेकप सबसे पहले में यूज कर रही हूं मॉस्राइजर क्लिंजिंग टोनिंग मैंने कर अब मैं मॉफ्राइजर के लिए यूज करें हूं जो और मियूज कर रहा हूं जो यूजिंग जालेल विह खूते हीं जोकार के मया ऐगमर में ठार धा तर्मलिक शेड़ में यहेंगा सो अब स्टार्ट करते हैं अपना आई मेकप सबसे पहले यूज कर रही हूं मैं ब्राउन शेड अपनी आइब्रोज को फिल करने के लिए एंगल ब्रिश की हैप से आप चाहे तो ब्राउ पॉमेट या आइब्रोज फिलर जो भी चाहे आप यूज कर सकते हो मुझे ब्राउन इनला जाए आइची हैप, के लिए नहीं secured tip-क में रिट पहले को फिल करने के लिए मैं ब्राउन कलर का हैईब्रो फिलर यूज करती हूज आइंगल ब्रिश के थासे फिल कर लिया था उसके बाद मैं यूज कर रही हूं यहां पर यहलो तर्मरिक शेड सेम जीम्स की पालेट में से इसको मैं अपनी क्रीज आउटर भी में अच्छे से अपलाई करके ब्लेंड कर लूंगी और जैक्लीन की पालेट मैंने यूज करी थी मैंने जीम्स की पैलेट बोल दिया अच्छे से करने के बाद उसमें सेम पैलेट में से ब्राउन शेड उसको अपनी क्रीज में अच्छे से अपलाई कर रही हूं और ब्लेंड कर रही हूं उसके बाद में यूज कर रही हूं एक ब्लेंड कर रही हूं उसके बाद में यूज क यूज़ करें लेकिन वाइट काजल का मेरे पास कुछ कामी नहीं है क्योंकि मैं इसको एज़ा काजल यूज़ कर लेती हूं मतलब कभी-कभी कट क्रीज में अच्छे से इसको फिंगर की हैप से ब्लेंड कर लूगी कोछ इस तरीकिसा है अब मैं अपलाए कर रही हूं ग्रीन अच्छे से कलर पॉप अप होके आते हैं लेकिन ब्रश की हैज से तना मजा नहीं आता ठीक है तो उसके बाद में यूज़ कर रही हूं डाक ब्राउन शेड का मिक्श्चर अपनी आउटर वी और क्रीज एरिया में डेप देने के लिए कुछ इस तरीके से आप देख सकते ह आप सभी कोई आई लोग पसंद आएगा क्योंकि ग्रीन आई लोग बहुत दिन से डिमांड पे था तो जैसा आप चाहते हो आई होप मैंने उस तरीके से करा हो और उसके बाद फिर से अपना शिमर शेड अप्लाई कर रही हूं क्योंकि थोड़ा सा ब्लेंड करते हैं जब आउटर वी में कलर को तो थोड़ा सा लाइट हो जाता है हमारा कलर इस वजे से अच्छे से में अपलाई करके ब्लेंड कर लोंगी एंड उसके बाद मैं यूज कर रहे हूं लैक मेंका आई-लाइनर उससे में विंग आई-लाइनर ड्रो कर रही हूं और पता नहीं सारी आव बैट के शूट करती हूं वीडियो और पार्ले में कोई कस्टूमर आ जाता है तो मुझे मुझे बहुत गुसा आता है अब मैं सोच जी हूँ कि एक अलग रूम बना लूँ अपना कि यहां पे मैं वीडियो शूट करा करूंगी नीचे वाला जो मेरा रूम है उसमें वीडियो शूट करना बहुत मुझेल हो जाता है क्योंकि सबकी आवाज आती है मेरा रूम ऐसमें और कोई आजाता है तो मेरे रूम में ही आता है सबसे पहले तो मैं सोच रहे हैं अब अपना रूम उपर कर लूँ थोड़ा टांस्फोर्मेशन वगयरा हो जाए रूम का तो देखते हैं आप क्या होता है सो अब मैं अच्छा को ब्लंड कर रहरी हूँ कि अदर ब्लैंड कर रहा हैं आप eran और इयर्स पर नमेट पर लिए ब्लैंड कर लेंगे अब मैं क्या बोलुО तुरह मैं ब्लैंड को सब्सक्राइब कर लेती हूं कि और जीकी मैं तूरू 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 उसके बाद यूज कर रही हूं मैं Miss Rose की concealer palette जिसे मैं अपने T-zone में apply करने वाली हूं आपके जहां भी अगर पिंग पल वगएरा है डाक स्पोर्ट है वहां पर भी आप अपलाए कर सकते हो मैं अपने face को highlight करने के लिए यूज कर रही हूं ठीक है अब अच्छे से लगा लूँगी में थोड़ा अपने neck पे लगा रही हूं क्योंकि मेरा neck area मेरे face से थोड़ा सा dark लगता है camera पर पता नहीं क्यों लगता है मुझे नहीं पता क्यों लगता है बट लगता है तो हम कर लेंगे इसको भी थोड़ा गोरा सा अब कुछ लगते हैं तो सब मतब अलग अलग लगते हैं camera पर आप आप बिल्कुल जैसे हो यह वैसे ही दिख रहे हो थोड़ा बहुत दिखता है थोड़ा बहुत तो अम ऐसे ब्रश के हैप से blend कर लोंगी इस concealer को and मुझे इतना पसंद नहीं मत ठीक है यार बट मुझे इतना अच्छ इसको मैं ऐसा ब्रश यूज ब्रश नहीं ऐसा ब्लश यूज कर रही हूं and beauty blender के हाथ से blend कर लोंगी यह lipstick का कर मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं अपने lips पर तो मैं इसको ऐसा ब्लश यूज कर लेती हूं otherwise इसका कुछ भी काम नहीं मेरे lipstick के box में मुझे यह रखी हुई ब बेस बहुत ज्यादा पसंद है ठीक है अच्छे से apply कर लोंगी अपने एस पर फेस को अच्छे से set कर लोंगी उसके बाद SFR की bronzing kit यूज कर रही हूं जिससे मैं अपनी चीक्स को नोज को और जो लाइन को ब्रॉंज कर लोंगी forehead को मैं इसले ब्रॉंज नहीं कर रही हूं क iriters के अल से मैं अपनी नोस को consumer कर लोंगी थोड़ी नोस को अच्छे से मैं contour करते हूं कि को ngos9 g न न मेनε खाते-पी घर की है थोड़ी Si तो इसलिए और मुझे बैग्राउंड इस तरीके के बहुत अच्छे लगते हैं मतलब लाइट वाइट वाले क्योंकि आपके फेस फोकस होता है ने पीछे बलब से जलते रहते हैं मुझे बहुत अच्छे लगते हैं लेकिन जब यह चुटती है ना लाइट एक दिन से डर ज मस्कारा यूज कर रही हूं और मेरा लोवर लैशेस का जो आई मेक अप मैंने कर रहा था वह वाली कलिप मेर से कट हो गए उसके लिए सोरी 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 दिल से सोरी बट मैं आपको बता देती हूं मैंने क्या लगाय था नीचे मैं अपनी वोटर लाइन में ब्लैक काजल और के नीचे काजल को स्मझ करने के लिए अबकड ग्री ऑइसाड़ अउस में भलक हाइज बिल्कुल अफाय उसके बाद अपने इनर लीड़ को में हाइलाइट कर ने उए हैं ब्राव बन को भी में हाइलाइट कर रह रही हैं अगर आपको इननलीट को हाइलायट करना पसंद निया हैं कुछ लोगों कोशनी बहुंकि दिननलीट को आपको आपसंद गरना हॉ यहां पर मेरे डांस निकल रहा है क्योंकि मैंने ब्लुथूथ पर सौंग चला रहा है उसके बाद मैंने ब्लू हैवन का लिप बाम लगाया एंड टिशू पर किया है सारा साफ कर दिया जिससे कि जो भी हमारे लिप्स पर फाउंडेशन कंसीलर लगा है वह रिमूव हो जाया एंड फेज से लिप बाम लगा लिया एंड थोड़ा आसपास अराउंड माउथ मैंने ब्लेंड कर लिया क्योंकि थोड़ा बहुत चुट उट गया हो इधर उधर से तो अजीब साना लगे उसके बाद यूज कर रही हूं मैं आइकॉनिक लेंडन का इलूमिनीटर जिसे मै मैं अच्छे सप्लाइ कर लोंगे अपने पूरे टी जोन पर टी जोन पर उसके बाद यूज करिए किस ब्यूटी का हाँ पर मेक फिक्सर ट्वंटी फोर के गोल्ड कारट वाला एंड गाइस इस मैं फाइनल लुक आप यूप यूज इंजॉए इस वीडियो और मेरी लिप